नमस्कार दोस्तों, Bazar Ki Khabar में आज आपका फिर एक बार स्वागत है। दोस्तों आज हम जिन तीन शेयर के बारे में आपको बताने वाले हैं, यदि इन तीन शेयर के अंदर आप, इन तीन स्टॉक के अंदर आप SIP चालू करते हैं तो आपको आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है और आने वाले टाइम में ये शेयर्स आपको मल्टी बैगर बनते हुए भी देखने को मिल सकते हैं। ऐसा क्यों कह रहे हैं, सारी चीज़ों को डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने स्क्रीन पर पहले शेयर का नाम यहाँ पर ओपन कर रखा है, जिसका नाम है रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड के अंदर जैसे जैसे मार्केट यहाँ पर क्रैश होता है और आपको इसके अंदर डाउनफॉल देखने को मिलता है, तो आप इस शेयर के अंदर SIP स्टार्ट कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, क्योंकि रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड ने पास्ट ईयर्स में भी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर को बना कर दिए हैं। अगर हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड ने अपने इन्वेस्टर्स को 2.19 यानी कि लगभग 2% के करीबन का रिटर्न यहाँ पर बनाकर दिया है। अगर आप इसके चार्ट को देखेंगे तो आपको इस रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड के चार्ट के अंदर थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिलेगा, लेकिन मैं तो यही कहना चाहूँगा कि जैसे जैसे मार्केट क्रैश होता है और उसके अंदर गिरावट बढ़ती है तो आप ऐसे शेयर्स को यहाँ पर सजेस्ट करके रखें जिसके अंदर आने वाले टाइम में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिल सकता है। तो उसी में सबसे पहला नाम आता है रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड का। रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड का अगर आप चार्ट देखेंगे तो लास्ट फाइव इयर्स के अंदर इस शेयर्स ने अपने इन्वेस्टर्स को 262% यानी कि लगभग दो सौ बासठ परसेंट का रिटर्न यहाँ पर बनाकर दिया है। तो जिस भी इन्वेस्टर्स ने रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड के अंदर 2016 के अंदर इन्वेस्टमेंट करा होगा उसको फाइव इयर्स में ही काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले हैं। इसी के साथ अगर हम यहाँ पर लाइफ टाइम के चार्ट की बात करें रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड की, तो लाइफ टाइम्स के अगर चार्ट को आप देखेंगे तो रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड ने अपने इन्वेस्टर्स को लगभग 6213% का रिटर्न यहाँ पर बनाकर दिया है। तो अगर यहाँ पर हम लास्ट टेन ईयर्स का चार्ट भी देखेंगे रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड का, तो काफ़ी अच्छा चार्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि इस कंपनी का मार्केट कैप भी देखेंगे तो आप ये मार्केट कैप भी इस कंपनी का काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। लगभग 22,136 करोड़ रुपए का यहाँ पर कंपनी का मार्केट कैप है। हालांकि स्टॉक पी रेशो आपको थोड़ा सा यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि लास्ट ईयर कोरोना के इम्पैक्ट के कारण सभी कंपनीज के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आपको देखने को मिला था, इसलिए यहाँ पर आपको स्टॉक पी रेशो थोड़ा सा यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेगा। और उसके बाद में अगर हम कंपनी के डेप्ट की बात करें तो कंपनी के ऊपर एक सौ बयासी करोड़ का डेप्ट है। और अगर हम आर ओ सी की बात करें तो आर ओ सी भी यहाँ पर आपको 23.4% देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल अगर बात करूं मैं रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड की, तो यहाँ पर रिलैक्सो फुटवियर्स लिमिटेड आपको लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है यदि आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो।
इसी के बाद में जो दूसरे स्टॉक के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं उसका नाम है दीपक नाइट्रेट लिमिटेड। जी हां दोस्तों, दीपक नाइट्रेट लिमिटेड ने भी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहां पर अपने इन्वेस्टर्स को लॉन्ग टर्म में बनाकर दिए हैं। मैं यहां पर अभी किसी भी शेयर्स के लिए आपको यहां पर शॉर्ट टर्म के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि शॉर्ट टर्म के अंदर मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी आपको देखने को मिल रही है, मार्केट में बहुत ज़्यादा करेक्शंस देखने को मिल रहे हैं, जिस कारण से शॉर्ट टर्म में तो आपको नुकसान हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर आप इन शेयर्स के अंदर SIP करके रखते हैं या फिर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको यहाँ पर लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। मैं तो इन शेयर्स के अंदर गिरावट के समय इन्वेस्टमेंट करना ही चाहूँगा। दीपक नाइट्रेट लिमिटेड का अगर आप चार्ट देखेंगे तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान आपको 0.25% की गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है। और अगर हम यहाँ पर लास्ट वन मंथ का चार्ट देखें दीपक नाइट्रेट लिमिटेड का, तो उसमें लास्ट वन मंथ के अंदर दीपक नाइट्रेट ने अपने इन्वेस्टर्स को लगभग डेढ़ परसेंट का रिटर्न यहाँ पर बनाकर दिया है। हालांकि ये सबसे ज़्यादा रिटर्न तो नहीं है, लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पर क्लियर करना चाहूँगा कि मार्केट के अंदर जिस प्रकार की स्थिति है उसके बावजूद दीपक नाइट्रेट ने लास्ट वन मंथ के अंदर पॉजिटिव रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर को बनाकर दिया है, तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। अगर लास्ट सिक्स मंथ का चार्ट भी अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर दीपक नाइट्रेट ने 115% का रिटर्न यहाँ पर अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिया है। और अगर आप इसका ग्राफ भी देखेंगे तो आपको इस ग्राफ के अंदर जब भी यहाँ पर शेयर्स में गिरावट हुई है उसके बाद में आपको इसके अंदर अपवर्ड के मूवमेंट ही देखने को मिले हैं। यानी कि शॉर्ट टर्म में यहाँ पर अगर आपने इस शेयर्स को खरीद रखा है तो आपके लिए थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में इस शेयर्स के अंदर किसी प्रकार की कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। अगर लास्ट वन ईयर का चार्ट मैं यहाँ पर ओपन करूँ तो लास्ट वन ईयर के अंदर दीपक नाइट्रेट ने अपने इन्वेस्टर्स को 245% का रिटर्न यहाँ पर बना कर दिया है। लास्ट फाइव ईयर का चार्ट अगर यहाँ पर ओपन करेंगे तो लास्ट फाइव ईयर्स के अंदर दीपक नाइट्रेट ने अपने इन्वेस्टर्स को दो हज़ार एक सौ उनचालीस परसेंट का रिटर्न बना कर दिया है। यानी कि आप यहाँ से एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दीपक नाइट्रेट लिमिटेड का काम कितना अच्छा चल रहा है, जिसने यहाँ पर लास्ट फाइव ईयर्स के अंदर ही अपने इन्वेस्टर्स को लगभग 2000 करीबन का यहाँ पर रिटर्न बनाकर दिया है। 2000 परसेंटेज का रिटर्न यहाँ पर कोई भी अगर कंपनी सिर्फ पाँच साल के अंदर अगर बनाकर दे सकती है तो आप समझ सकते हैं कि वो कंपनी की परफॉर्मेंस कितनी अच्छी चल रही है। और अगर हम यहाँ पर लास्ट मैक्सिमम ईयर्स का चार्ट देखेंगे तो लास्ट टेन ईयर्स के अंदर कंपनी ने 8631% का रिटर्न यहाँ पर इन्वेस्टर्स को बनाकर दिया है। यानी कि अगर आपने आज से 10 साल पहले कंपनी के अंदर एक लाख रुपए लगाए होते तो वो आपके एक लाख रुपए कंपनी ने छियासी लाख रुपए को बनाकर दिए हैं। तो बहुत ज़्यादा रिटर्न यहाँ पर कंपनी बनाकर दे रही है। तो यहाँ इस कंपनी के अंदर भी यहाँ पर जब मार्केट क्रैश होता है तो अगर गिरावट होती है तो आप इस कंपनी को भी अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। अगर इस कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो दीपक नाइट्रेट की मार्केट कैपिटलाइजेशन इक्कीस हज़ार दो सौ पिचहत्तर करोड़ की है। अगर स्टॉक पी रेशो भी आप देखेंगे तो 32 स्टॉक पी रेशो आपको देखने को मिल रहा है। कंपनी के ऊपर छः सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का डेप्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप यहाँ पर जो जिस सेक्टर में कंपनी काम करती है उस सेक्टर में अगर आप उसी के कॉम्पिटिटर्स को अगर आप देखेंगे तो उनका पी अगर आप देखेंगे तो वो उनका पी आपको दीपक नाइट्रेट से ज़्यादा देखने को मिलेगा। हालांकि अगर मैं टाटा केमिकल्स की बात करूं या फिर गोदरेज इंडस्ट्री की या फिर पिडिलाइट की, आरती इंडस्ट्री की, सबका पी आपको यहाँ पर दीपक नाइट्रेट से ज़्यादा ही देखने को मिलेगा। इसीलिए मैं आपको यहाँ पर दीपक नाइट्रेट के लिए सजेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आप दीपक नाइट्रेट के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। दीपक नाइट्रेट के अगर हम यहाँ पर फाइनेंशियल नंबर्स की बात कर रहे हैं तो कैश के बारे में भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। कंपनी ने यहाँ पर लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट में 31 करोड़ का कैश यहाँ पर डिक्लेयर किया था और सबसे बड़ी बात कंपनी यहाँ पर डिविडेंड भी डिक्लेयर करती है। जी हाँ दोस्तों, डिविडेंड का रेशो भी आप देख सकते हैं पॉइंट टू नाइन परसेंट यहाँ पर कंपनी ने डिविडेंड भी पे किया है। उसके बाद में हमारे तीसरे स्टॉक की तरफ हम चलते हैं जिसने यहाँ पर हमारे आज की इस वीडियो में जगह बनाई है, उसका नाम है जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड का करंट शेयर प्राइस अट्ठाईस सौ छत्तीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान भी आपको लगभग दो परसेंट के करीबन की तेजी जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड के अंदर देखने को मिली है। जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड भी एक ऐसा शेयर है जिसके अंदर यहाँ पर मार्केट क्रैश होता है और गिरावट होती है, तो इसके अंदर भी आप बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड ने लास्ट सिक्स मंथ के अंदर अपने इन्वेस्टर्स को लगभग 25 परसेंट का रिटर्न यहाँ पर बनाकर दिया है। तो यदि आप जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड के अंदर भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ये भी आपके लिए एक फ़ायदेमंद सौदा हो सकता है। अगर लास्ट वन ईयर का चार्ट देखेंगे तो आप लास्ट वन ईयर के अंदर भी जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड ने लगभग 88 परसेंट यानी कि अट्ठासी परसेंट का रिटर्न अपने इन्वेस्टर को बनाकर दिया है। और लास्ट फाइव ईयर का चार्ट देखेंगे तो लास्ट फाइव ईयर्स के अंदर जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड ने यहाँ पर 355 परसेंट का रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिया है। और इसी के साथ अगर लास्ट मैक्सिमम ईयर्स का चार्ट देखेंगे आप यहाँ पर, यानी कि जब से कंपनी लिस्टेड हुई है तब से अगर आप यहाँ पर इसका चार्ट देखेंगे तो लगभग दो हज़ार तीन सौ बावन परसेंट का रिटर्न यहाँ पर कंपनी ने अपने इन्वेस्टर को बनाकर दिया है। जुबिलेंट फूड वर्क्स लिमिटेड का यदि आप मार्केट कैपिटलाइजेशन देखेंगे तो सैंतीस हज़ार तीन सौ उनपचास करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और अगर यहाँ पर आप कंपनी के ऊपर डेप्ट देखेंगे तो सोलह सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए का यहाँ पर कंपनी के ऊपर डेप्ट है। अगर हम कंपनी के कैश की तरफ भी नज़र मारें तो कंपनी ने यहाँ पर जो लास्ट क्वार्टर के अंदर कैश डिक्लेयर किया था वो था छः सौ छप्पन करोड़ रुपए का। तो ओवरऑल अगर हम इन तीन स्टॉक्स के बारे में बात करें तो ये तीन स्टॉक जितना ज़्यादा गिरते हैं उतना ज़्यादा आप इनके अंदर इन्वेस्टमेंट करने का मन बना सकते हैं, इनको अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट कर लेना है, क्योंकि हमने ये वीडियो सिर्फ आपके नॉलेज पर्पज़ के लिए बनाई है।